हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। तो पिछले वीडियो में हम डिस्कशन कर चुके हैं फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल को, और आज के वीडियो में वो रूल है वो बहुत काम आने वाला है कि अगर एक करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया जाए तो उसमें कौन सी डायरेक्शन में फोर्स लगेगा वो कैसे फाइंड आउट करते हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहां से जाकर के आप देख सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करेंगे Electric Motor क्या है। सबसे पहली बात तो ये बहुत ही आसान टॉपिक है। बच्चे पता नहीं क्यों कंफ्यूज रहते हैं कि सर पता नहीं Electric Motor क्या चीज़ है। देखिए, बहुत ही डिटेल के अंदर हम पढ़ेंगे और बहुत ही सिंपल वे में हम पढ़ेंगे कि Electric Motor क्या है, कौन-कौन सी चीज़ें आपको एग्जामिनेशन में इससे पूछी जाती हैं और इसकी हमें नीड क्यों है, ये सारा कुछ। तो सबसे पहला पॉइंट तो हमारा आता है कि Electric Motor की नीड क्या है, क्यों ज़रूरत पड़ी Electric Motor की। आप बहुत सारी चीज़ें देखते होंगे, जैसे कि फ़ैन आपने देखा होगा, फ़ैन क्या करता है, रोटेट करता है सर, करता है, ठीक है। वहीं पे अगर आपने मोटर देखी होगी, जो पानी वाली मोटर होती है जिसे टैंक में ऊपर पानी चढ़ाते हैं, वो जो मोटर है वो आपने देखी होगी, वो क्या करती है सर, रोटेट करती है। कुएं से पानी निकालने के लिए भी मोटर की नीड होती है। तो आप तरह तरह की चीज़ें देखेंगे, लैपटॉप देखेंगे, लैपटॉप के अंदर भी एक छोटा सा फैन लगा होता है जिसमें भी क्या है, रोटेट कर रही है, मोटर है। एक टॉय कार, खिलौना कार, उसके अंदर भी मोटर रोटेट करती रहती है, ठीक है ना, तभी वो चल पाती है आगे की तरफ, ठीक है। तो ये मोटर की नीड है वो क्यों पड़ी, ऐसा तो आपको समझ आया ही होगा कि इतनी सारी चीज़ें हैं, अगर ये मोटर नहीं होती तो उसको हम नहीं चला पाते, तो इसकी ज़रूरत तो बहुत थी सर। लेकिन अब इस मोटर के अंदर ऐसा क्या मैकेनिज्म वर्क करता है कि इस तरह से रोटेट कर पाती है। पहली बात तो जो भी एक ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा है उसके पास कौन सी एनर्जी होती है, मैकेनिकल एनर्जी होती है। इससे भी मैं थोड़ा और पहले चलता हूँ, एक स्टेप पहले चलता हूँ जिससे आपको और अच्छे से समझ आए। आपने काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी पढ़ रखी है। The energy responsible for motion of any object is called kinetic energy, and the energy that is responsible to changement in the shape or size that is potential energy. यानी किसी ऑब्जेक्ट की शेप और साइज में चेंजमेंट हो रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी है, और अगर वहीं पे कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो काइनेटिक एनर्जी। जैसे, जैसे तीर को खींचा हुआ है, पकड़ के रखा है, पोटेंशियल, छोड़ दिया, मूव करता हुआ गया, काइनेटिक। अगर दोनों एनर्जीज को मिला दिया जाए तो हमारे पास बन जाती है mechanical energy, kinetic plus potential, sum of kinetic and potential. अब ये जो मैकेनिकल एनर्जी है वो इस मोटर के पास होती है, इतना तो हमें समझ आया। पर हमने दी कौन सी एनर्जी थी, हमने एनर्जी इसको दी थी इलेक्ट्रिक एनर्जी, सिंपल। हमने इसको इलेक्ट्रिक एनर्जी दी और उसने, मोटर ने उस एनर्जी को कन्वर्ट कर दिया है मैकेनिकल एनर्जी के अंदर, क्योंकि ये यहाँ पे फैन तो उसी मोटर से चल सकता है, ठीक है, जिसके पास मैकेनिकल एनर्जी हो। तो देखिए अब यहाँ पे, अब ये सारा मैकेनिज्म तो इस सब का है। यहाँ पे तो आप फैन जोड़ दीजिए, जहां मर्जी इसको ले जा करके रख दीजिए, फैन जोड़िए, आपका काम है वो हो जाएगा। चाहे यहाँ पे इससे आप टॉय बनाइए, चाहे आप इससे एक फैन बनाइए, चाहे रोटेट करने वाला फैन बनाइए, आपकी मर्जी है आप कैसा इलेक्ट्रिक अप्लायंस इससे फिर बनाना चाहते हैं। जहां मोटर की यूज होगी वहां पे ही अपना काम कर देगी, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे ये जो हिस्सा है इसके ऊपर आप जो चाहें जोड़ सकते हैं, जैसा कि आप जीआईएफ में भी देख पा रहे होंगे किस तरह से इसके अंदर कॉइल रोटेट कर रही है।
तो यहाँ पे सब ये तीन चीजें एग्जामिनेशन में आपसे पूछी जाती हैं। एक तो पूछते हैं सर प्रिंसिपल, दूसरा कंस्ट्रक्शन और तीसरा वर्किंग। सिंपल। तो पहली चीज आती है प्रिंसिपल। अब ये प्रिंसिपल क्या चीज है, देखिए अभी अभी जो मैंने आपको बताया कि इस मोटर का जो वर्क है वो क्या होता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है, ठीक है। तो हमने बोला कि कौन सी एनर्जी को सर, इलेक्ट्रिक एनर्जी को, ई ई लिख रहा हूं, इलेक्ट्रिक और एनर्जी, और इसको कन्वर्ट कर देती है मैकेनिकल एनर्जी में। ओके, सिंपल सा प्रिंसिपल है। जनरेटर पढ़ेंगे अपोजिट हो जाएगा, वो मैकेनिकल को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करता है। तो सबसे पहली बात इसका जो प्रिंसिपल है कि ये इलेक्ट्रिक एनर्जी को कन्वर्ट कर देती है मैकेनिकल एनर्जी में। हम इसको इलेक्ट्रिसिटी देंगे, ये हमें मोटर घुमा करके दे देगी, यानी मैकेनिकल एनर्जी जनरेट कर देगी। सिंपल। अच्छा, अब ये काम कैसे करती है, कंस्ट्रक्शन बनी कैसे है, तो ये बहुत जरूरी है समझना। भाई काम कैसे करेगी वो चीज़ तो बाद में आती है, उसके लिए बनी कैसे है ये समझना बड़ा जरूरी है। तो कंस्ट्रक्शन कैसे होगी, एक तो ये diagram जो आपको दिख रहा होगा ये diagram टू डी में है, और ये जीआईएफ जो आप देख पा रहे हैं ये diagram थ्री डी में है, ठीक है। जिस ये थ्री डी की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि आपको समझ में आ जाए, क्योंकि ये बोर्ड पे कुछ इस तरह से इसको ऐसे उठा देंगे तो ये कॉइल ऐसे आपको बिल्कुल फ्रंट में जैसा कि थ्री डी के अंदर आपको दिख, दिख रही होगी उस तरह से रोटेट करती रहती है। अच्छा, कंस्ट्रक्शन में देखिए सबसे पहली चीज यहाँ पे ये एक मैग्नेट है और ये एक मैग्नेट है, तो दो मैग्नेट का यूज यहाँ पे होता है और बड़े हैवी मैग्नेट होते हैं। ये आगे हम पढ़ेंगे कि कितनी फास्ट जो ये आपके पास, अ, मोटर है वो रोटेट करेगी, ये डिपेंड किस किस पे करता है, ये हम आगे देखेंगे। पर पहली चीज यहाँ पे हमने सर मैग्नेट को अप्लाई कर दिया है, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी बात है, हमने मैग्नेट को यहाँ पे अप्लाई कर दिया। एक बड़ी सी मैग्नेट यहाँ रखी, एक बड़ी सी मैग्नेट यहाँ रखी। अब कंफ्यूजन ये क्रिएट हो सकता है सर इसमें कि यहाँ पे नॉर्थ पोल ही क्यों और अकेला यहाँ पे साउथ पोल क्यों, तो दोनों पोल है इसमें, दोनों पोल है बच्चों। देखिए क-, कैसे यहाँ पे तो इसमें साउथ होगा और इधर नॉर्थ होगा, तो इस साइड में जो पोल है उसको मैंने दिखाया है, और इस साइड में इधर साउथ और उस साइड में इस दूसरे इस मैग्नेट की उस साइड में क्या होगा, नॉर्थ होगा, क्योंकि कोई भी मैग्नेट एक पोल के साथ तो एडजस्ट कर ही नहीं सकती, ये तो आप जानते हैं, ठीक है। तो इसमें भी दोनों पोल है और इसमें भी दोनों पोल है, पर मुझे एक एक की जरूरत थी तो मैंने दोनों जो इसके पास होंगे उनको अरेंज कर लिया है और उनको दिखाया है। अब देखिए मेरे पास ये एक नॉर्थ पोल हुआ और एक एक साउथ पोल हो गया। अब जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो कहां से कहां होती हैं, तो बच्चों देखिए यहां से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो नॉर्थ से जनरेट होती हैं और साउथ की तरफ जाती हैं। तो कुछ इस तरह से मेरे पास मैग्नेटिक फील्ड है वो होगा, यानी जो बी वेक्टर है, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कुछ इस तरह से मुझे दिखाई देगा। जैसा यहाँ पे आप देख रहे हैं सेम वैसा ही यहाँ पे भी होगा। तो कंस्ट्रक्शन में पहला काम तो हमने हैवी मैग्नेट्स का यूज किया है, मतलब जितनी मोटर की पावर हमें चाहिए थी उसके हिसाब से। दूसरी चीज, यहाँ पे आप एक कॉइल देख पा रहे होंगे, इसको जो मर्जी आप नेम दे सकते हैं। इसको आप आर्मेचर बोलें, इसको आप एक्सल बोलें, इसको आप कोयल बोलें, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। और इसको मैं नेम दे रहा हूं ए बी C D. आप चाहें तो पी क्यू आर एस जो मर्जी आप दे सकते हैं। पहला तो लिखोगे हमने मैग्नेट रखी, दूसरी हमने क्वाइल लगाई ए बी सी डी, या पी क्यू आर एस जो मर्जी आप दे सकते हैं नेम। तो यहाँ पे ए बी सी और डी, ये हमारे पास एक क्वाइल है। क्वाइल तो मतलब आप समझते हैं एक सीधा वायर है और उसको घुमा करके ले आए तो क्या बन गई, क्वाइल। ये पहले के वीडियोस में हम पढ़ चुके हैं अच्छे से कि क्वाइल क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज आती है कि जो क्वाइल है इसके अंदर करंट किस तरह से फ्लो करवाया जाए। तो उसके पहले तो बहुत सारी चीजें अभी बची हुई हैं कि क्या-क्या जोड़ा गया है, तो क्वाइल तक हम पहुंच गए। अब देखो ये सी शेप की दो रिंग आपको नजर आ रही होंगी, ये यहाँ पे एक इधर सी है और एक इधर सी, एक रेड कलर में दिख रहा होगा, एक ब्लू कलर में दिख रहा होगा। ये दो जो आपको रिंग नजर आ रही है सी शेप की, इनको कहा जाता है स्प्लिट रिंग्स, ठीक है। और इसको पूरे को मिला करके आप कम्युनिकेटर भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएंगे आपके पास, स्प्लिट रिंग्स, स्प्लिट रिंग्स। तो ये स्प्लिट रिंग्स है सर, ठीक है। तो दोनों यहाँ पे हम कर देते हैं, इसको नेम दे देता हूं स्प्लिट रिंग को, इसको पी और ये हो जाएगा क्यू। तो यहाँ पे P and Q, P and Q, ये मेरे पास हो गई है स्प्लिट रिंग्स, ठीक है। अब स्प्लिट रिंग्स के साइड में अगर आप थोड़ा सा और देखेंगे ना, तो यहाँ पे देखिए ये मैंने कुछ एक और चीजें ऐड की हुई है। ये सर दो ब्रश है। जैसे आप मैकेनिक के पास जाते होंगे ना, तो कई बार मैकेनिक आपको बोलेगा कि इस मोटर का तो मिक्सर, मिक्सर लेके जरूर गए होंगे, मिक्सर खराब हो जाता है बहुत जल्दी, तो ले जाके, ले जाके उसको देंगे तो मैकेनिक क्या कहेगा कि इसके तो बुश जल गए। अब वो ब्रश को बुश बोलता है, समझ गए ना, क्योंकि ये इसके बीच बहुत हाई फ्रिक्शन होता है, ये हीट हो जाते हैं और हीट हो जाकर के मेल्ट हो जाते हैं ना, समझ गए। तो यहाँ पे देखिए ये आपके पास एक हो गया बी वन और ये हो गया बी टू, ये दो ब्रश हैं सर। अब इसके बाद यहाँ पे आपको एक वायर दिख रहा होगा, ये वायर हमने क्यों जोड़ा, तो यहाँ पे देखिए एक तो हमें बैटरी को कनेक्ट करना था और एक हमें स्विच को कनेक्ट करना था। जैसे ही हम स्विच को ऑन करते हैं हमारा फैन ऑन होता है कि नहीं होता, हो जाता है। यहाँ पे भी इस मोटर को ऑन करने के लिए सर सेम थिंग है, फैन में भी क्या चल रही है, मोटर तो चल रही है, वरना फैन कै-, कैसे रोटेट करता। देखिए यहाँ पे हम स्विच को ऑन करेंगे, करंट फ्लो करेगा, कहाँ से कहाँ जाएगा, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ये I current यहाँ से जाएगा ऐसे होते हुए। तो कुछ इस तरह से इसमें I current यहाँ से फ्लो करेगा और इधर से ऐसे घूमते हुए ऐसे जाएगा, फिर ऐसे आएगा I current, और फिर यहाँ पे इस तरह से आएगा और वापस इस तरह से आ जाएगा। मतलब यहाँ से शुरू होगा और करंट कुछ इस तरह से जाएगा, ऐसे जाएगा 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 और इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, सिंपल। ये करंट का फ्लो करने का मैकेनिज्म होगा। अब इसमें जो याद रखने वाली बात है वो क्या है, तो अभी तक तो हमने ये देखा है कंस्ट्रक्शन है, मैग्नेट जुड़ी है, एक कॉइल जुड़ी है, इसको आप क्या कह सकते हैं, कोयल कह सकते हैं, आपकी मर्जी है जैसा आप बोले। ये क्या कह सकते हैं इसको आप, कोयल।
या फिर आप कह सकते हैं इसको आर्मेचर, ठीक है, आर्मेचर भी बोल देते हैं, कोयल भी बोल देते हैं, एक्सल भी बोल देते हैं, आपकी मर्जी है, जो मर्जी आप बोलें, ठीक है। तो अब ये हमारी जो कॉइल है वो इसके अंदर क्या करेगी, रोटेट करेगी। तो भाई फैन क्या करता है, रोटेट करता है। इसके इस हिस्से पे हमने फैन जोड़ा हुआ है, वो फैन तो देखो कहाँ जुड़ा है, इस हिस्से पे जुड़ा हुआ है, ये देखो यहाँ पे जोड़ दिया हमने फैन, फैन तो इस हिस्से पे जुड़ा है, समझ गए ना। जो पंखुड़ियां जुड़ी है ना वो तो आगे की तरफ यहाँ जुड़ी है, पीछे कोई रोटेट कर रहा होगा तभी तो वो पंखुड़ियां घूम पा रही है, अदरवाइज वो कैसे, अ, रोटेट कर पाती। तो उसका मैकेनिज्म क्या है, उसके लिए अब हम समझेंगे वर्किंग को। हमने प्रिंसिपल देख लिया, हमने कंस्ट्रक्शन देख लिया, कंस्ट्रक्शन में क्या-क्या जोड़ा हुआ है हमने देख लिया, कम्युनिकेटर हो गया, स्प्लिट रिंग्स, ब्रशेज हो गई, एक बैटरी हो गई, एक की हो गई, वायर हो गया, कॉइल हो गई और मैग्नेट हो गई, सिंपल। अच्छा, अब यहाँ पे हम वर्किंग की बात करेंगे। तो वर्किंग के लिए सर सबसे पहले हमने स्विच को ऑन किया, इस की को हमने ऑन कर दिया, ये किया, की ऑन हो गई, ठीक है, ऑन हो गई हमारी की। इसके बाद की को ऑन करते ही करंट ने फ्लो किया। कहां से कहां फ्लो करेगा करंट, पॉजिटिव से नेगेटिव। तो जैसा कि यहां पे करंट ने फ्लो करना स्टार्ट किया, करंट यहां इस ब्रश पे आया। अब इस ब्रश को जोड़ने का बहुत एक बड़ा रीजन है, ठीक है। और यहां पे इस सी शेप की जो रिंग्स देख पा रहे हैं, स्प्लिट रिंग, इनको भी जोड़ने का एक बहुत बड़ा रीजन है, वो हम आगे समझेंगे। अभी करंट यहां से गया सर, यहां पे आ गया इस पॉइंट पे, आई पे, ठीक है। अब ये जो आई करंट है वो यहां से आ रहा है, तो यहां पे आप देखेंगे तो ए बी ये एक साइड है, इसके अंदर करंट फ्लो कर रहा है। और अब मैंने आपको बताया था कि आपके पास एक रूल होता है सिंपल सा, और वो रूल क्या कहता है कि कुछ इस तरह से आपके पास यहाँ मैग्नेटिक फील्ड होगा, यानी इसको मैं बी वेक्टर लिख देता हूं, तो ये आपके पास मैग्नेटिक फील्ड होगा, यहाँ पे आपके पास फोर्स होगा, और कुछ इस तरह से सर यहाँ पे आपके पास क्या होगी, यहाँ पे करंट की डायरेक्शन है वो होगी। ये सिंपल सा रूल हमने फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल पढ़ा था। अब करंट कहाँ की तरफ है, ऊपर की तरफ है, मतलब करंट ये आपको ऊपर की तरफ इसमें दिख रहा है, नहीं तो करंट ऐसे जा रहा है, इस तरह से करंट जा रहा है, ये है ना थोड़ा सा इस तरह से। आप इस थ्री डी diagram में देखिए तो करंट कहाँ की तरफ, ऐसे सामने की तरफ फ्लो कर रहा है। अब करंट ऐसे फ्लो कर रहा है तो हम अपने लेफ्ट हैंड का यूज करेंगे। भाई मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से कहाँ है, नॉर्थ से साउथ की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड है नॉर्थ से साउथ की तरफ, ये हमने फिंगर करी, ठीक है, हो गया हमारा नॉर्थ से साउथ। अच्छा, ये जो फिंगर है वो हमें रखनी है कहाँ, ये उस तरफ ले जानी होगी, क्योंकि करंट तो ऐसे फ्लो कर रहा है, ऐसे थोड़ी कर रहा है, तो सिंपल हमने ऐसे ले गए। और ये जो थंब है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, फोर्स की डायरेक्शन को। तो देखिए यहाँ पे अब फोर्स की डायरेक्शन, अब करंट की डायरेक्शन उधर है, तो इसको ऐसे रखेंगे, ऐसे रखेंगे सिंपल, इसको ऐसे रखना पड़ेगा ना, इधर तो मैग्नेटिक फील्ड हो गया और ऐसे करंट हो गया, तो फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, मतलब कॉइल कहाँ रोटेट करेगी, इस तरह से, कॉइल इस तरह से रोटेट करेगी, ठीक है। अच्छा, रोटेट किया कॉइल ने, रोटेट कर दिया, हो गई रोटेट। अब दूसरी तरफ अगर आप देखें, देखिए थोड़ा सा और आगे की तरफ चलते हैं। अच्छा, बी और सी, ये एक पॉइंट आपका, ये जरूर आपको हमेशा ध्यान में रखना है। देखिए यहाँ पे ये मैग्नेटिक फील्ड है कुछ इस तरह से है, कुछ यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है वो कुछ इस तरह से आपको नजर आ रहा है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो यहाँ पे ये नॉर्थ और ये साउथ, तो इसके बीच यहाँ पे कुछ इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड आपका है।
इस मैग्नेटिक फील्ड के साथ ही इसी डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में आपकी करंट भी फ्लो कर रहा है। आप देखिए पहले तो करंट ऐसे था इस तरफ, अब सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो करने लगा। यही तो डायरेक्शन आपकी मैग्नेटिक फील्ड की थी, और इसी डायरेक्शन में साथ करंट और फ्लो करने लगा, सेम डायरेक्शन हो गई। ऐसी सिचुएशन में जो फोर्स है वो लगेगा जीरो होगा, कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। पहले भी हम इस चीज को डिस्कशन कर चुके हैं, अभी मैंने आपकी ये बात दोबारा क्लियर कर दी, ठीक है। तो अगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में इसमें बी और सी के बीच यहाँ पे कोई फोर्स नहीं लगेगा, हमारा करंट आ गया कहां की तरफ, आगे की तरफ, सी और डी के पास। अब सी और डी में अपोजिट हो गया करंट, इसमें तो ऐसे जा रहा था देखो ऊपर की तरफ, अब इसमें नीचे की तरफ आ रहा है। जीआईएफ में देखिए इसमें तो ऐसे जा रहा था आगे की तरफ और इसमें वापस ऐसे आ रहा है, ठीक है। अब देखिए फिर से हम इस फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का यूज करेंगे। मैग्नेटिक फील्ड सेम है, करंट की डायरेक्शन ये हो गई इस बार, ये डायरेक्शन हो गई, ठीक है, इस तरह से ये डायरेक्शन हो गई हमारी। तो थंब है वो रिप्रेजेंट करेगा किसको, फोर्स को। तो कॉइल इस तरह से, अब कॉइल कहां की तरफ आएगी, ऊपर की तरफ आएगी कॉइल, ठीक है। तो पहले नीचे की तरफ गई थी इस तरह से, नीचे की तरफ गई थी, अब घूम के कहां आएगी, ऊपर की तरफ आएगी, सिंपल। तो यहां से कॉइल पहले नीचे की तरफ गई और फिर घूम के वो ऊपर आ गई। इस थ्री डी diagram में आप देख सकते हैं किस तरह से कॉइल रो-, लगातार रोटेट करने लग रही है, कर रही है ना। पहले यहां से नीचे की तरफ गई, फोर्स नीचे लगा, फिर उधर से घूम के आ गई, फिर नीचे की तरफ गई, फिर उधर से घूम के आ गई, सिंपल। लेकिन एक प्रॉब्लम है सर, वो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये जितना सिंपल ये हमें दिख रहा है ना, ये उतना सिंपल है नहीं। इसमें एक थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। दिक्कत ये आ रही है कि जैसे ये ए बी है, ये उधर जाता है, ये सी डी इधर आ जाता है। मतलब हर हाफ राउंड के बाद, जैसे आधा राउंड कंप्लीट हुआ, मतलब ए तो कहां पे आ जाएगा, इधर डी की जगह, और डी कहां आ जाएगा, ए की जगह। फिर कॉइल ऐसे घूम गई ना, कॉइल ऐसे क्या हो गई, घूम गई, रोटेट हो गई। तो इसमें जो दोनों जो आपके पास साइड्स थी वो चेंज हो गई है। दोनों साइड जब चेंज हुई तो करंट की डायरेक्शन भी चेंज होगी। भाई पहले सी डी के अंदर करंट की डायरेक्शन सी टू डी की तरफ थी, सी से डी की तरफ। अच्छा, ए बी के अंदर पहले ए से बी की तरफ थी, अब अपोजिट हो गया, अब सी डी इधर आ गई तो सी डी के अंदर डायरेक्शन क्या हो गई। अब इसका क्या इलाज करें सर, इसके लिए हमने यूज करी है देखो ये दो सी शेप की जो रिंग्स, जिनको हम स्प्लिट रिंग्स कह रहे हैं। इनका काम क्या है, ये यहाँ पे बुश के साथ टच रहती है, जुड़ी हुई नहीं है, ये केवल टच है, ठीक है ना। ये मार्कर है मेरे पास, ये कॉइल है, ठीक है, इसको देखिए ये कॉइल है, ये बस ऐसे टच है, ये, ये इस तरह से मोटर आराम से घूम सकती है, ये जो कॉइल है ना ये घूम सकती है, ये बुश केवल ऐसे टच रहते हैं, ये टच रहते हैं, समझ गए ना। तो यहाँ पे ये जो बुश है ये तो टच है, और ये जो कॉइल है ये आराम से क्या हो सकती है, घूम सकती है, रोटेट कर सकती है। तो जैसे ही इधर से जाती है, अब करंट की डायरेक्शन अगर इधर आती तो चेंज हो जाती, और ये जो वायर वगैरह वो सारे लिपट जाए, लिपट जाते इस मोटर पे, टूट जाते। तो इसके लिए सिंपल सा इलाज हमने क्या कर दिया कि यहाँ पे हमने दो ब्रश का यूज कर दिया।
अब क्या होगा, जैसे ही वो हिस्सा यहाँ पे आएगा, अब देखो ये बीच में से कटी हुई है, ये जगह है बीच में, ठीक है, ये जुड़ी हुई नहीं है दोनों बीच में से। अब क्या होगा, जैसे ही ये वाला हिस्सा इधर आएगा तो देखिए ये जो रिंग है वो इस बुश पे आ जाएगी और ये वाली रिंग दूसरे ब्रश पे चली जाएगी, सिंपल। तो अब इधर से सेम डायरेक्शन रहेगी, क्योंकि अब देखो यहाँ से पॉजिटिव से नेगेटिव था तो ये वाला हिस्सा उधर आया, तो जैसे ही वो वाला हिस्सा डिटैच हो गया, यहाँ से अलग हो गया, भाई ये वाला जो हिस्सा था जैसे ही उधर गया तो यहाँ से हट गया और किसकी तरफ आ गया, यहाँ पे इस बुश की तरफ आ गया। तो ये ब्रश में तो करंट कहाँ से कहाँ जा रहा है, पॉजिटिव, सेम डायरेक्शन रहेगी डी से सी की तरफ, और ये उधर जाएगा तो इसमें बी से, यानी ए से बी की तरफ थी तो अब यहाँ पे इस, इस पॉइंट पे तो सेम वैसी होनी चाहिए, तो बी से ए की तरफ। तो ये डायरेक्शन वो सेम रखने के लिए हमने ये सब किया है। ये जो सी शेप की जो रिंग्स है वो यूज करी है, जिनको हम क्या कह रहे हैं, स्प्लिट रिंग्स कह रहे हैं। और उसके बाद इस ब्रश का काम देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, समझ आया होगा आपको। तो ये ब्रश इसलिए हमने यहाँ पे यूज करे हैं, सिंपल। तो वर्किंग में हमने क्या पढ़ा, देखिए पॉजिटिव और नेगेटिव दो टर्मिनल आपके पास हैं, बैटरी जोड़ दी गई है, स्विच को ऑन किया, करंट गया, ऐसे गया आराम से। ये वाली साइड, अब, अब देखिए करंट पहले इस तरह से फ्लो कर रहा था, तो according to Fleming left hand rule हमने फोर्स की डायरेक्शन निकाली, तो कॉइल गई नीचे की तरफ और वो वाला हिस्सा आ गया ऊपर की तरफ। अब ब्रश ने क्या किया, वो वाला जो ब्रश था, इधर वाली जो क्यों था, ये जो क्यों था, इससे तो क्या हो गया, डिटैच हो गया। क्यों वाली जो रिंग थी ना उसे तो डिटैच हो गया, अलग हो गया, और किस पे जाके जुड़ गया, अब देखो ये पी उधर चला गया तो पी इस पे जुड़ गया, सिंपल। तो करंट की डायरेक्शन इसके अंदर सेम बनी रही, ठीक, क्योंकि हमें तो यहाँ पे नीचे की तरफ डाउनवर्ड से डायरेक्शन रखनी थी। अगर इसमें उधर जाकर के डायरेक्शन ऊपर की तरफ ही रह जाती तो फिर कॉइल ऐसे हाफ ही राउंड कंप्लीट करती, फिर इधर आ जाती, फिर हाफ राउंड कंप्लीट करती, फिर इधर आ जाती, पूरी तो घूम ही नहीं पाती। हमें तो पूरा रोटेशन चाहिए था, समझ गए ना। तो देखिए यहाँ पे पी क्यू से जाकर के, पी है वो बी टू से जाकर के अटैच हो गया और क्यू बी वन से, फिर आधा राउंड कंप्लीट हुआ, हाफ राउंड कंप्लीट हुआ, फिर क्या हुआ, फिर से क्यू है वो बी वन से अटैच हो गया, पी है वो बी टू से अटैच हो गया, सिंपल। फिर से आधा राउंड कंप्लीट हुआ, पी बी वन के पास आ गया, क्यू बी टू के पास आ गया, सिंपल। तो इस तरह से रोटेशन लगातार चलता रहता है, कंटिन्यू होता रहता है, और इसी तरह से हमारी मोटर घूमती रहती है, और मोटर घूमेगी तब तक फैन चलता रहेगा, सिंपल, क्योंकि फैन के अंदर मोटर है और वहां पे हमने उसकी पंखड़ियां हैं वो लगाई हुई हैं, सिंपल सी बात है। तो जब तक मोटर चलेगी, जब तक ये कॉइल घूमती रहेगी, आर्मेचर कह लीजिए, कॉइल कह लीजिए, जैसा आपकी मर्जी है, जो कहना चाहे, ठीक है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था आपका प्रिंसिपल, कंस्ट्रक्शन और वर्किंग। अब एक पॉइंट आता है कि किस पे, कौन से फैक्टर्स पे ये मोटर की स्पीड डिपेंड करेगी। कुछ फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर ये जो आपके पास मैग्नेटिक फील्ड है इसके अंदर जो फोर्स लगता है ये डिपेंड करता है। एक तो ये मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड से मतलब क्या है, जितने हैवी मैग्नेट लगाएंगे मोटर की स्पीड उतनी तेज हो जाएगी।
समझ गए? मोटर की स्पीड उतनी ही तेज होगी जितना हैवी मैग्नेटिक फील्ड होगा, क्योंकि जितना हैवी मैग्नेटिक फील्ड होगा उतना ही ज्यादा फोर्स लगेगा। पहली चीज मैग्नेटिक फील्ड पे। दूसरा, कॉइल जो आप देख रहे हैं इसके अंदर यहाँ पे जो टर्न्स हैं वो कितने हैं हम पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं, उसको हम एन मान के चलते हैं कि कॉइल में एन टर्न्स हैं। पहला तो देखिए किस पे डिपेंड किया, मैग्नेटिक फील्ड पे, बी वेक्टर इस पे डिपेंड किया, मैग्नेटिक फील्ड कितना है। दूसरा एन मतलब number of turns, number of turns को अगर बढ़ा दिया, यहाँ पे देखो मान लो एक ही टर्न है, दो कर दिए, तीन कर दिए, चार कर दिए, पांच कर दिए, छह, जितनी बड़ी मोटर आती है ना, जितनी हैवी मोटर आती है उसके अंदर उतने ही नंबर ऑफ टर्न्स कॉइल के बढ़ाए जाते हैं, ठीक है। पानी की मोटर छोटी सी भी आती है और बड़ी सी भी आती है, समझ गए ना। तो नंबर ऑफ टर्न्स उसमें क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, उसकी पावर ज्यादा ज्यादा उसको तेज चलाने के लिए, ठीक है। तो ये आपके पास नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंड करेगा। तीसरा डिपेंड करेगा करंट पे, आपने करंट कितना फ्लो करवाया। कम करंट फ्लो करवाएंगे तो कई बार देखते हैं ना घर में लाइट और डिम आती है, पूरे यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहे होते, पूरा पोटेंशियल डिफरेंस नहीं मिल रहा होता, पंखा कैसे चलता है, धीरे धीरे चलता है, धीरे धीरे चलता है। फुल लाइट आती है तेज चलता है, फास्ट चलता है, समझ गए ना। तो इसमें क्या होता है कि जितना ज्यादा आप करंट, अ, फ्लो करवाएंगे, जो मोटर है वो भी उतनी तेज रोटेट होगी। कम करंट फ्लो करवाएंगे, कम मतलब धीरे रोटेट होगी मोटर। तो तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है सिंपली, एक तो मैग्नेटिक फील्ड पे, एक नंबर ऑफ टर्न्स कॉइल के अंदर कितने हैं, और कॉइल आपको पता है क्या होती है, एक वायर को यहाँ पे गोल करके, आप गोल नहीं लिया हमने, हमने इसको थोड़ा रेक्टेंगुलर ले लिया ताकि इसको समझने में आसान है और इसका फिगर बनाना भी आसान रहता है, ठीक है। और तीसरा करंट पे, करंट का अमाउंट कितना है उस पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्या हो गया, एक इलेक्ट्रिक मोटर मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर देती है, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक एनर्जी को कन्वर्ट कर देती है मैकेनिकल में। कंस्ट्रक्शन हमने देख लिया, मैग्नेट रखेंगे, कॉइल रखेंगे, स्प्लिट रिंग रखेंगे, ब्रश रखेंगे, बैटरी और की, सिंपल, ठीक है। वर्किंग क्या होगी, करंट को फ्लो करवाएंगे, पहले ए बी के अंदर करंट की डायरेक्शन को लिखेंगे, फिर सी डी के अंदर करंट की डायरेक्शन को लिखेंगे, उसके accordingly Fleming left hand rule से फोर्स की डायरेक्शन को बताएंगे, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंगली बताएंगे कि एक रोटेशन किस तरह से कंप्लीट होगा। फिर क्या रीजन था कि हमने, अ, स्प्लिट रिंग्स का यूज किया, ये उसके अंदर बताएंगे कि अगर ऐसा होता ये लगातार रोटेट करती तो वायर वगैरह टूट जाते सारे और ये रोटेशन कंप्लीट होता। तो इस तरह से तो करंट की डायरेक्शन को हमें चेंज करना था ताकि ये कॉइल आधा राउंड नहीं करे, पूरा राउंड करे, ठीक है। ये सारी चीजें हमने देखी और ये सारी मिला करके आपकी जो वर्किंग प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गई। तो ये थी इलेक्ट्रिक मोटर। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, ठीक है। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, इससे नेक्स्ट टॉपिक के अंदर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं, thank you, have a nice day.